ऑलराइट, नेक्स्ट क्वेश्चन 2018 का सवाल है। क्वेश्चन से the sample of 0.1 gram of water at 100 degree centigrade and normal pressure, आपने को प्रेशर, नॉर्मल प्रेशर दिया हुआ है, requires 54 calorie of heat energy to convert to steam at 100 degree centigrade. If volume of the steam produced, uh, is, uh, 167.1 cc, सवाल है change in internal energy of the sample क्या होएगा। नाउ आसान सवाल है, uh, लोग थोड़ा सा यहाँ पे कैलकुलेशन से घबरा जाते हैं पर मुश्किल नहीं है। नाउ अगर हम first law of thermodynamics apply करें, हम उसको कहते हैं F L T। So F L T अपना ये कहता है फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स, ये कहता है कि delta Q will be equal to delta U plus delta W. Physics में हम ऐसे डिफाइन करते हैं, केमिस्ट्री वाले उल्टा पढ़ाते हैं, ठीक है। सो ये आपकी चेंज इन इंटरनल एनर्जी और ये उसका वर्क डन जो है वो आपकी हीट एक्सचेंज के बराबर होएगा। तो यहाँ पे जो अपने को दिया हुआ है डेल्टा क्यू, उसको हम लिख सकते हैं आपका 54 मल्टीप्लाइड बाय, अच्छा यहाँ पे जो अपने ये दिया हुआ है 54 कैलोरी जो है, इसको हम पहले जूल में कन्वर्ट करेंगे, सो आ जाएगा आपका 4.2। नाउ इसको एग्जैक्ट कैलकुलेशन के लिए हम 4.18 भी लिख सकते हैं, बट अगर हम चार ऑप्शन में ध्यान दें तो चारों ऑप्शन बड़ा दूर दूर हैं, तो अप्रोक्सीमेशन से काम हो जाएगा, कैलकुलेशन आसान हो जाएगी। Will be equal to delta U plus delta W. Now यहाँ डेल्टा डब्ल्यू की बात करेंगे तो यहाँ पे जो वर्क डन आएगा अपना वो हम P V, P delta V लिख सकते हैं। तो यहाँ पे जो आपका प्रेशर है वो one into ten to the power five, again यहाँ पे डेटा जो अपने को सवाल में दे रखा है one point zero one three into ten to the power five है, पर अप्रोक्सीमेशन से काम चल जाएगा। मल्टीप्लाइड बाय आपका चेंज इन वॉल्यूम, तो if the volume of the steam produce is इतने सीसी, चेंज इन एंटर, तो ये आपका uh, ये वॉल्यूम बन जाएगा one six seven point one multiplied by ten to the power minus six, ये आपकी वैल्यू आ जाएगी। सो विच इम्प्लाइज अपना डेल्टा यू है वो हो जाएगा 54 मल्टीप्लाइड बाय 4.2 माइनस, इसको करेंगे ten to the power minus one बचेगा, यानी कि sixteen point seven one one भी हटा देते हैं, ठीक है, ये वैल्यू आ जाएगी। सो डेल्टा यू बनेगा, अच्छा इसको जब हम मल्टीप्लाई करेंगे ये आएगा two two six point eight minus sixteen point seven. So आपकी जो डेल्टा यू की वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी पॉइंट वन और ज़ीरो और वन और ये 210 ये अप्रॉक्सीमेशन के साथ लिया हमने। तो इसकी अगर क्लोजेस्ट वैल्यू देखें तो option number B two zero eight point seven joule would be the right answer.